Welcome students, BA programme semester two का आपका डीएससी फोर मेजर पेपर है, हिंदी का मौखिक साहित्य और उसकी परंपरा। कोर्स क्रेडिट है इसके चार बेटे as per the UGC F 2022 and national education policy 2020 आपका ये पेपर है। सीबीसीएस वाले बच्चों का नहीं है ये बेटा, ये एनईपी वाले बच्चों का पेपर है। हिंदी का मौखिक साहित्य और उसकी परंपरा, अध्ययन सामग्री आपकी जो है इसका सिलेबस टैली कर लीजिए आप लोग। पाठ्यक्रम है आपका इकाई एक, इकाई का नाम है मौखिक साहित्य की अवधारणा, सामान्य परिचय, मौखिक साहित्य और लिखित साहित्य का संबंध। एक ही पाठ है इसमें आपका, मौखिक साहित्य के विविध रूप, लोकगीत, लोक कथाएँ, लोक गाथाएँ, लोक नाट्य और लोक उक्तियाँ। दूसरी इकाई में आपके तीन पाठ हैं। इकाई का नाम है लोकगीत, वाचिक और मुद्रित। वाचिक का मतलब बोलकर गाए जाने वाले, मुद्रित का मतलब छपे हुए। तो इसमें तीन पाठ हैं आपके। पहला है लोकगीत, संस्कार गीत, सोहर। सोहर कहते हैं बेटा जब किसी बच्चे के जन्म के भी टाइम पर जो गीत गाए जाते हैं उन्हें सोहर कहा जाता है। दूसरा पाठ है इसमें आपका लोकगीत विविध रूप श्रम संबंधी, मतलब जो मजदूर लोग जो काम, काम करते करते गाते हैं, जिन्हें कहता है जंतसरी, कटनी, रोपनी के गीत, ये सारे के सारे गीत आपके दूसरे पाठ में रहेंगे। तीसरा पाठ है आपका हिंदी प्रदेशों में पहाड़ी लोकगीत। तो ये तीन पाठ आपके दूसरी इकाई में रहेंगे। आपकी तीसरी इकाई है, एक नाम है लोक कथाएँ और लोक गाथाएँ। पाठ इसमें एक ही है, पाठ का नाम है विधा का सामान्य परिचय, यानी कि लोक कथा और लोक गाथा का सामान्य परिचय तथा लोक गाथाएँ, आल्हा, लोरिक, सारंगा, सदावृक्ष, बिहुला, इनके बारे में हम पढ़ेंगे। इसके बाद है आपकी इकाई चार, जिसमें तीन पाठ हैं। इकाई का नाम है लोक नाट्य। देखिए पहले वाले में आपने किया जो है लोक कथाएँ, लोक गाथाएँ, उससे पहले आपने किया लोकगीत, और उससे पहले आप देख रहे हैं आपको बताया गया लोकगीत, लोक कथाएँ, लोक गाथाएँ, लोक नाट्य, लोकोक्ति, इन सब के बारे में यहाँ पर हम डिटेल में जानेंगे। तो आपकी लोकोक्तियां जो है उनको आपको जो है शुरू में ही बता दिया गया है। आगे पढ़ेंगे हम लोक कथाएँ, लोक गाथाएं। अगला है आपका लोकनाट्य। लोकनाट्य में आपका विधा का परिचय, यानी कि लोकनाट्य क्या है ये बताया जाएगा। उसके बाद विविध भाषाओं के विविध नाट्य रूप और शैलियां, अलग अलग भाषाओं के क्या नाट्य रूप रहते हैं उनके बारे में हम जानेंगे। और एक आपको दिया भी गया है इसमें पढ़ने के लिए संक्षिप्त पद्मावत सांग, जो कि लक्ष्मी चंद जी का लिखा हुआ है। ये था हमारा सिलेबस। तो चलिए पहली इकाई शुरू कर लेते हैं। हालांकि बेटा इकाई बहुत ज्यादा लंबी है, इसलिए इसको मैं दो भागों में आपके लिए बनाऊंगी। तो पहला वीडियो मैं आपके लिए आज बना रही हूँ पहले पार्ट का, इसको आप बेटा ध्यान से देख लीजिए। कुछ डाउट हो तो कमेंट सेक्शन में आप लोग बाद में पूछ भी सकते हैं। तो इकाई का नाम है मौखिक साहित्य की अवधारणा, सामान्य परिचय, मौखिक साहित्य और लिखित साहित्य का संबंध। यानी कि हम क्या क्या पढ़ेंगे। सबसे पहले पढ़ेंगे कि मौखिक साहित्य की अवधारणा का मतलब ये कहाँ से ये डेवलप हुआ, कि हम किस चीज को मौखिक साहित्य कहें, क्यों उसे मौखिक साहित्य कहें, ये बातें हमें पता चलेंगी। उसके बाद है सामान्य परिचय कि मौखिक साहित्य क्या है। उसके बाद मौखिक साहित्य और लिखित साहित्य का संबंध क्या है, यानी कि जो लिखित साहित्य होता है उसके साथ मौखिक साहित्य का क्या संबंध है, ये सारी की सारी चीजें हम लोग आज के इस वीडियो में पढ़ेंगे बेटा। हालांकि इस वीडियो को मैं दो भागों में बनाने वाली हूँ आपके लिए बेटा, क्योंकि वरना बहुत लंबा हो जाता है।
तो पाठ का नाम है आपके मौखिक साहित्य के विविध रूप, लोकगीत लोक कथाएँ लोक गाथाएँ लोक नाट्य लोकोक्तियाँ। सबसे पहले हम जान लें साहित्य का क्या मतलब होता है, इसकी परिभाषा क्या होती है। आमतौर पर कहा जाता है साहित्य मतलब जो स प्लस हित से बना है, जो समाज के हित के लिए काम करता है, वो भाषा जो लिखित में या पाठ्य रूप में हो और समाज के हित में काम करे, साहित्य कहलाती है। तो जब सामान्य द्वारा, जन सामान्य द्वारा भावों, विचारों की मौखिक या लिखित अभिव्यक्ति ही उस समाज का साहित्य है। कि जो जन जन सामान्य है किसी जगह का, जो कॉमन लोग हैं, बिल्कुल आम लोग हैं, उनकी जो अभिव्यक्ति है, चाहे वो बोलकर कहें या फिर लिखकर कोई बात कहें, वो सभी की सभी साहित्य कहलाती है। समाज की भूमिका उपज ही साहित्य मतलब कि समाज जो है, अगर उसे आप एक तरीके से ज़मीन मान लें तो उसमें से जो उपजता है वो साहित्य है। साहित्य से अभिप्राय है वांग्मय मतलब भाषा से अभिप्राय इसका मतलब साहित्य का मतलब है भाषा से जुड़ी हुई चीज़ें और संस्कृत में इसका मतलब काव्य के रूप में लिया जाता है। काव्य यानी कि जो भी काव्य रचनाएँ की जाती हैं, उनको हम संस्कृत में साहित्य कहते हैं। अब साहित्य शब्द के लिए इंग्लिश में एक वर्ड पॉपुलर है लिटरेचर। लिटरेचर का संबंध लेटर से होता था। लिटरेचर जो वर्ड बना है ये लेटर से बना है, यानी कि लेटर्स यानी कि आपकी रिटर्न लैंग्वेज। तो इंग्लिश में लेटर से जुड़े होने के कारण इसका संबंध सीधे सीधे पढ़ने लिखने से जोड़ दिया जाता है। आगे साहित्य में कुछ तथ्य कल्पना प्रस्तुत तथा कुछ समाज प्रस्तुत होते हैं। साहित्य जो होता है उसमें कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जो कि लिखने वाले की कल्पना होती है। कुछ चीज़ें ऐसी होती है कि बिल्कुल सच की सच लिख दी जाती हैं, कुछ बातें ऐसी होती है जिन्हें सच पर आधारित बना के कल्पना जोड़ करके लिखा जाता है। इसमें कल्पना की मात्रा कितनी भी अधिक क्यों ना हो, इसमें कल्पना चाहे कितनी भी ज़्यादा क्यों ना हो, लेकिन उसमें जो अभिव्यक्ति होती है वो समाज का सीधा संबंध उससे होता ही है, सीधे सीधे वो समाज से जुड़ी हुई होती है। साहित्य का जीवन से घनिष्ठ संबंध होता है। हम जो साहित्य पढ़ते हैं या लिखते हैं या सुनते हैं या बोलते हैं, वो सारा का सारा कहीं ना कहीं एक जो हमारा साहित्य है उसे जीवन से वो जुड़ा हुआ होता है। और वैदिक काल से, वैदिक काल कहा जाता है जब वेद रचे गए थे बेटा, उस काल से लेकर आज तक के सारे साहित्य का संबंध मानव जीवन से है। जितना भी कुछ रचा गया है, जो कुछ भी लिखा गया है, उस सब का साहित्य जो है कहा जाएगा, उसका सारे के सारे का संबंध मानव जीवन से कहीं ना कहीं ज़रूर है। और साहित्य में व्यक्ति के अपने मन की बातों और को ही अभिव्यक्ति मिलती है, जो कि मौखिक या लिखित दोनों ही रूपों में हो सकती है। यानी कि कोई भी व्यक्ति साहित्य के नाम पर जो लिखता है वो या तो उसकी मौखिक अभिव्यक्ति होती है या फिर लिखित अभिव्यक्ति होती है, और जो उसके अपने मन के भाव होते हैं उन्हीं को हम साहित्य कहते हैं। अब मौखिक साहित्य का सामान्य परिचय हम लोग ले लेंगे। इसका कोई लेखक नहीं होता है, ऐसा नहीं होता किसी खास व्यक्ति ने लिखा है तो उसको क्रेडिट देते हुए उसको इस्तेमाल किया जाएगा। मौखिक साहित्य को कोई भी कहीं भी इस्तेमाल कर लेता है।
इसकी रचना लोगों को अपनी रचना जैसी लगती है। इसमें जो भी रचनाएँ होती हैं वो सबकी सब लोगों को अपनी रचना जैसी लगती है, यानी कि उनको बड़े हक के साथ इस्तेमाल करते हैं लोग, उसमें कभी भी किसी को क्रेडिट देने की ज़रूरत नहीं आती है। आमतौर पर आमतौर पर बेटा ये बात ध्यान रखिएगा, ऐसा नहीं है कि ये कोई यूनिवर्सल लॉ है। आमतौर पर अशिक्षित अनपढ़ लोगों के जीवन से नीरसता को दूर करने के लिए रचना की जाती है। आमतौर पर लोक साहित्य इसलिए रचा जाता है ताकि जो अनपढ़ लोग हैं, जो पढ़ नहीं सकते हैं, जो अशिक्षित लोग हैं, उनके जीवन में जो निरसता आ गई है उसको दूर किया जाए, ऐसे प्रयास उसको पढ़ा के किए जाते हैं सुना करके। आमतौर पर मौखिक परंपरा से युक्त होता है, मूलतः यानी कि इसे बोल के सुनाया जाता है, जिसमें व्यक्ति अपने विचार, व्यवहार, रीति रिवाज, रूढ़ियां, धार्मिक विश्वास, राग, द्वेष, प्रेम, विरह, वात्सल्य आदि भावों को अभिव्यक्त करता है। मतलब कि मनुष्य जो है वो अपने सारे के सारे भावों को बोल करके अभिव्यक्त करता है, इसे कहते हैं मौखिक साहित्य। लोक साहित्य पर आधारित होने के कारण मौखिक साहित्य कहा जाता है। ये आम लोगों पर आधारित है, जो बिल्कुल जो मुंह से बोलते हैं बात को और भूल जाते हैं कई बार, उन लोगों पर आधारित है, इसीलिए इसे मौखिक साहित्य कहा जाता है। अब मौखिक अभिव्यक्ति जिसे भले ही किसी ने भी गढ़ा, आज उसे सामान्य लोक समूह अपना मानता है। जैसे कि आपने पढ़ा नौ दिन पढ़े, नौ दिन चली अलाई कोस, या फिर आपने कहा कि ऊंट की दाढ़ी में, ऊंट की, ऊंट की, ऊंट के पेट में जीरा, है ना, ऊंट के मुंह में जीरा। तो ये सब क्या होता है, ये लोकोक्तियां हैं या फिर जो भी चीजें हैं ये मौखिक साहित्य के अंतर्गत आ जाती हैं, जिन पर कोई कॉपीराइट क्लेम नहीं करता है और हम भी उनको बड़े तरीके से किसी को बिना क्रेडिट दिए इस्तेमाल कर सकते होते हैं। अब मौखिक साहित्य है ना, जिस भल, जिसे भले ही किसी ने भी गढ़ा, आज उसे सामान्य लोक समूह अपना मानता है। आज उसे मौखिक साहित्य को गढ़ा चाहे किसी ने भी, लेकिन हर कोई उसे अपना मानता है, क्योंकि उसने लोक की युग युगीन वाणी की साधना समाहित तथा लोक व मानव प्रतिबिंब, क्योंकि इस भाषा में युग युग से जो इंसान की वाणी है उसको शामिल किया गया है और साथ में ये सारे समाज की, उस मानव जाति की प्रतिबिंब होती है, आईना होती है जहाँ का ये साहित्य होता है। इसी कारण जिसके किसी शब्द में रचना चैतन्य नहीं मिलता, उसका प्रत्येक शब्द, प्रत्येक स्वर, प्रत्येक लय और लहजा सहज ही लोग को अपना लगता है। यानी कि कोई ऐसा व्यक्ति जिसके अंदर कोई चैतन्य नहीं है, वो भी कोई बात कहता है तो लोगों को अपना सा लगता है, क्योंकि वो उनकी लय में बात कर रहा है, उनके स्वर में बात कर रहा है, उनकी तरह से शब्दों का इस्तेमाल कर रहा है। तो ये बात बेटा कहीं ना कहीं साहित्य जो है साबित होती है। लोक में हमेशा मौखिक साहित्य की प्रधानता, हमेशा हमारे समाज में मौखिक साहित्य की प्रधानता रही है, क्योंकि हम सुनना ज्यादा पसंद करते हैं पढ़ने के मुकाबले। अब मौखिक साहित्य का उद्भव और विकास हम लोग पढ़ेंगे। मौखिक साहित्य जो है इसका जन्म कहाँ से हुआ? प्राचीन युग से है बेटा, बहुत पुराने टाइम से चला आ रहा है हमारे यहाँ। साहित्यकार की मौलिक कल्पना न होकर किसी प्राचीन कल्पना का अनुवाद लगती है। ये जो मौखिक साहित्य है ये कभी भी किसी साहित्यकार की मौलिक रचना नहीं होती है, बल्कि जो पुराने रचनाकार होते हैं उनकी भाषा का, उनकी कल्पना का अनुवाद होती है। इसका प्रभाव संसार में सभी देशों के मौखिक साहित्य पर प्रचुर भाव में पड़ा। यानी कि जब मौखिक साहित्य शुरू हुआ तो इसका सारी दुनिया के जितने भी देश थे उन सभी पर कहीं ना कहीं प्रभाव पड़ा। यूरोपीय देशों में इसका लंबा इतिहास है। यूरोपीय देश कहते हैं कि हमारे यहाँ मौखिक साहित्य का बहुत लंबा इतिहास है, हमारे यहाँ लिखने से पहले ही बहुत कुछ बोला जाता था। सबसे पहले भारतीय लोक कथाओं, कहानियों का रूपांतर जो हुआ अरबी और पहलवी भाषाओं में हुआ। यानी कि भारत की जो लोक कथाएँ थी, कहानियाँ थी, उनको सबसे पहले अरबी और पहलवी भाषाओं में ट्रांसलेट किया गया था। संसार में सिर्फ़ मनुष्य द्वारा ही हृदय में उत्पन्न भावों और विचारों की अभिव्यक्ति के लिए भाषा का प्रयोग किया जाता है। ये बेटा इस बात पर मुझे हमेशा ऑब्जेक्शन रहता है, क्योंकि जब वो कहते हैं कि केवल मनुष्य भाषा का इस्तेमाल करता है तो मुझे लगता है कि नहीं, सिर्फ़ मनुष्य भाषा का इस्तेमाल नहीं करता, बल्कि सारे जानवर, पशु पक्षी छोटे छोटे कीड़े मकोड़े सभी के सभी भाषा का इस्तेमाल करते हैं। अब ये हमारी कमी है कि हमें उनकी भाषा समझ में नहीं आती है। मनुष्य के साथ ही भाषा और मौखिक साहित्य का निर्माण और विकास, जैसे जैसे मनुष्य आगे बढ़ता गया, उसकी भाषा परिष्कृत होती गई, सुधार आता गया, उसके मौखिक साहित्य का निर्माण भी उसी तरीके से विकसित होता रहा। समाज में रहते हुए मनुष्य को एक दूसरे से संपर्क और कार्यों के लिए भाषा की आवश्यकता हुई। जैसे जैसे हम समाज में रुके, समाज में रहने लग गए मिलकर के, तो हमें भाषा की ज़रूरत महसूस हुई ताकि हम अपने विचार दूसरों तक पहुँचा पाए और उनसे मदद ले पाए, उनसे कुछ चीज़ चाहिए तो बता पाए उनको, ताकि वो हमें दे सके। भाषा जो है पूरी तरह से सामाजिक वस्तु है, समाज के द्वारा इस्तेमाल की जाती है, समाज के लिए इस्तेमाल की जाती है। अगर मैं सोचूं मैं अपनी एक अलग भाषा इस्तेमाल करूं, बनाऊँगी और उसे इस्तेमाल करूँगी जो किसी को समझ में नहीं आएगी, तो उसका मुझे कोई फ़ायदा नहीं होगा। आगे, जन्म के समय बच्चे की कोई भाषा क्षमता नहीं होती। किसी भी बच्चे का जब जन्म होता है तो उसके अंदर कोई भाषा बोलने की या समझने की या सुन कोई क्षमता नहीं होती है। वो तो जिस समाज में रहता है वहीं से सुन करके वो सीख जाता है। आगे है, धीरे धीरे परिवार एवं समाज के साथ संबंध बनाने एवं शिक्षण के द्वारा उसमें बोलने की क्षमता का विकास होता है। धीरे धीरे व्यक्ति जो होता है, जब जन्म होता है बच्चे का, तो बहुत धीरे धीरे परिवार के साथ कनेक्ट बनाता है, अपने जो उसका समाज है उसके साथ कनेक्ट बनाता है और साथ में धीरे धीरे वो शिक्षा के द्वारा, है ना, उसको बच्चों को बोलने की भी वो क्षमता का विकास करता है। जैसे आप लोग हिंदी पढ़ रहे हैं, हिंदी आपकी मातृभाषा है, इसको ही आप पढ़ रहे हैं, तो ये कहीं ना कहीं आपके अंदर इसका विकास कर रही है बेटा। आगे है, भाषा संचित संपत्ति होती है जो निरंतर परिवर्तनशील होती है। यानी कि संचित संपत्ति का मतलब क्या है कि भाषा जो है उसे हम सीख करके स्टॉक करते हैं अपने पास और जगह जगह इस्तेमाल करते हैं। हालाँकि ये जगह जगह चेंज होती रहती है, परिवर्तनशील होती है, लेकिन ये संचित संपत्ति होती है, यानी कि इसको हमने याद करके संभाला हुआ होता है। अगला है निरंतर विकास की संभावना। भाषा में हमेशा विकास की संभावनाएँ होती हैं। भाषा हमेशा से ग्राही रही है। किसी भी भाषा में आप किसी एक भाषा में दूसरे भाषा के शब्दों का इस्तेमाल बखूबी करते हैं, आपको बहुत अच्छी तरह से मालूम है बेटा। आगे है, वास्तव में भाषा का मौखिक रूप ही मौखिक साहित्य है। मौखिक साहित्य किसे कहा जाता है? जो मुँह से बोल करके हम लोग जगह जगह कहते हैं बातें और भूल जाते हैं, उसको लोग आगे टैगलाइन की तरह इस्तेमाल करते हैं। ये मौखिक साहित्य होता है। तो कहते हैं कि भाषा का मौखिक रूप ही मौखिक साहित्य है, जिसका सृजन और विकास अनादिकाल से होता है। इसका सृजन कोई दो दिन में नहीं हुआ है बेटा, मौखिक साहित्य का। ये शुरू से लोग इसको बोलते चले आए हैं और उसी तरीके से धीरे धीरे विकसित होता गया है। अब हम पढ़ेंगे मौखिक साहित्य और अभिजात साहित्य, यानी कि जिसे कि निश्चित साहित्य कहा जाता है, इन दोनों में क्या अंतर है। मौखिक साहित्य तो बेटा वो होता है जो हम कहीं भी बोले और भूल गए, दूसरे लोग उसको उनको पसंद आई इस्तेमाल कर रहे हैं। और अभिजात साहित्य कहते हैं जो कि आपने अपनी कोई बुक लिखी उसे छपवा लिया, कोई आर्टिकल लिखा उसे छपवा लिया, तो आपने वो जिस भाषा में लिखा है वो आपका अभिजात साहित्य है और उसको निश्चित साहित्य भी कहा जाता है बेटा। तो हालाँकि इनके अंतर हम देखेंगे, इनके बारे में थोड़ा जानेंगे। हालाँकि दोनों ही लोक से प्रेरित होते हैं, इनके आम समाज के ही होते हैं दोनों के दोनों साहित्य, लेकिन फिर भी दोनों में काफी असमानता होती है, दोनों में काफी अलग अलग होते हैं, काफी डिफरेंसेस होते हैं। साहित्य लोक जीवन के तत्वों को ग्रहण कर अपनी पहचान बनाता है। साहित्य जो होता है, जो हमारा लोक जीवन है, आम लोग हैं, उनके जीवन से कुछ बेसिक एलिमेंट्स पकड़ता है, उनके राज से अपनी पहचान बनाता है। जबकि मौखिक साहित्य जो होता है इसी सतह पर अपने आप पल्लवित और पुष्पित होता है। यानी कि जो साहित्य है, जो निश्चित साहित्य है, वो एक तरह से अपनी पहचान बनाने की कोशिश करता है, जबकि जो मौखिक साहित्य होता है यहीं पर अपने आप पल्लवित होता रहता है, पुष्पित होता है। मतलब किसी ने सुना, आगे इस्तेमाल कर रहे हैं लोग और आगे इस्तेमाल कर रहे हैं, इस तरीके से वो बात बढ़ती चली जाती है। विद्वान बेयर्ड ने इसे मौखिक कला भी कहा, यानी कि इसे मौखिक कला कहा, यानी कि हर कोई बोलने की कला हर किसी में नहीं होती है, कोई ही कोई होता है जो कि मौखिक कला को जानता होता है, हर कोई बोलने में फ्लुएंट नहीं होता है बेटे, है ना। और परंपरा और संस्कृति से अनुप्रेरित होता है, परंपरा से बढ़ता हुआ आया होता है और संस्कृति से एक तरह से इसको प्रेरणा मिली हुई होती है। अब आगे हम पढ़ेंगे मौखिक साहित्य और निश्चित साहित्य का संबंध। तो जो मौखिक साहित्य होता है उसका लिखित साहित्य से बेटे बहुत गहरा संबंध होता है। लिखित साहित्य निजी विचारों की लिखित अभिव्यक्ति होती है, जबकि मौखिक साहित्य जो होता है उन्मुख भाव से भरा हुआ होता है। लिखित साहित्य आपको कोई लिख करके देगा, आप उसे पढ़ेंगे, लेकिन जो मौखिक साहित्य होता है सुन करके आप उसका काम चला सकते हैं, जबकि वो भावनाओं से भरा हुआ होता है। आगे है मौखिक साहित्य का आधार भाषा और बोली होती है। मौखिक साहित्य की तरफ होता है भाषा होती है, बोली होती है, वहीं लिखित साहित्य का आधार क्या होता है, विकसित और मार्जित शब्दों की लिखित संख्या होती है। यानी कि दोनों में एक डिफरेंस ये भी है कि जब आप मौखिक साहित्य की बात करते हैं तो भाषा और बोली की बात करते हैं, लेकिन जब आप लिखित साहित्य की बात करते हैं तो उसके विकास की बात करते हैं, उसमें कैसे कैसे विकसित शब्दों का इस्तेमाल किया गया उसकी बात करते हैं। आगे है मौखिक साहित्य मुक्त और स्वच्छंद भाव से और निश्चित साहित्य नियमों के आधार पर बना जाता है। यानी कि मौखिक साहित्य जो लिखा जाता है उसमें कोई नियम नहीं अपनाए जाते हैं, कोई छंद नहीं अपनाया जाता है, मुक्त होता है, स्वच्छंद होता है, जबकि भावों से भरा हुआ होता है। और जो निश्चित साहित्य होता है वो निश्चित नियमों के आधार पर रचा जाता है कि ये नियम है, इसको तो अपनाना ही पड़ेगा, इसके बाद आप कुछ भी करो। ये चलता है लिखित साहित्य। आगे है मौखिक साहित्य तथा लिखित साहित्य एक होने पर भी उसमें पर्याप्त अंतर, दोनों बेटा एक ही है, मौखिक साहित्य और लिखित साहित्य एक ही है, लेकिन उनको लिखने में कहीं ना कहीं डिफरेंस आ जाता है, लिखते हैं उनको अलग अलग तरीके से बेटा। आगे है, लिखित साहित्य काव्य है, फिर वह रस, छंद, अलंकार आदि शास्त्रीय नियमों से बंधा होता है, उसी से, उसी के आधार पर रचित होता है। कि लिखित साहित्य जो होता है उसमें रसों का, छंद का, अलंकार विधान का बहुत ध्यान रखना होता है, जबकि जो मौखिक साहित्य होता है उसमें इतनी ज्यादा ये बंदिशें नहीं होती हैं। अब लिखित साहित्य जो होता है उसको नियम के अनुसार ही व्यक्त किया जाता है, लेकिन मौखिक साहित्य में ऐसे कोई नियमों को अपनाने की बाध्यता नहीं होती है। आप चाहें तो अपना सकते हैं, नहीं अपनाना चाहते हैं तो छोड़ सकते हैं। यानी कि लिखित साहित्य जो होता है उसमें नियम ज्यादा होते हैं और जो मौखिक साहित्य होता है उसमें इतने ज्यादा नियम नहीं होते हैं। आगे बात आ जाती है मौखिक साहित्य के विविध रूप। साहित्य जो है वो लोक साहित्य होता है, बेसिकली आम लोगों का साहित्य होता है, क्योंकि आपको भी मालूम है बेटा, इंसान ने पहले बोलना सीखा था, लिखना बाद में शुरू किया था, तो जाहिर सी बात है कि पहले लोक साहित्य आया हमारे समाज में। तो जीवन की ही तरह साहित्य के भी विरोधी तत्व होते हैं, विरोध तत्वों के अनुरूप ही इसका विकास होता है। जैसे जीवन में बहुत सारे विविध तत्व होते हैं, सुख है, दुख है, आंसू है, हंसी है, मुस्कुराहट है, ऐसे ही इस जो है कंटेंट है जो आपका हिंदी का, उसमें भी ऐसे ही होता है और बहुत सारे तत्व मिलकर के ही इसका विकास करते हैं। उसमें आपको कोई हास्यात्मक कहानी भी मिलेगी, कोई करुण रस की कहानी भी मिलेगी, कोई वीर रस की कहानी भी मिलेगी, कविता मिलेगी, तो ये सब मिल करके मौखिक साहित्य बनाते हैं बेटा। आगे है, इन सभी स्थितियों और मनोदशाओं की अभिव्यक्ति के लिए जिन रूपों को अपनाया जाता है उन्हें साहित्य के तत्व या भेद कहा जाता है। इनको अलग अलग स्टडी किया जाता है बेटा। आगे कहते हैं वो, कथा, कहानी, गीत, नृत्य, कहावतें, लोकोक्तियां आदि लोक साहित्य के अंतर्गत आते हैं। तो लोक साहित्य के अंतर्गत कौन कौन आता है? कथा आती है, कहानी आती है, गीत आता है, नृत्य आता है, इसके साथ में कहावतें आती हैं और लोकोक्तियां आती हैं। ये सारी की सारी चीजें आपकी लोक साहित्य में आती हैं और लोक साहित्य को विभिन्न विद्वानों ने अलग अलग ढंग से साहित्य में व्यक्त किया है। ये बात आपको पहले से भी पता होगी कि आपको कोई भी परिभाषा लिखनी है हिंदी की तो कहिए मत, जो विद्वानों में काफी मतभेद रही हैं, तो मतभेद काफी थे, उनके बीच में उन्होंने ये साहित्य की रचना की है। तो ये था बेटा आपका पहले पार्ट का आधा वीडियो जो मैंने आपके लिए बनाया है अभी। इसके आगे का मैं आपके लिए बहुत जल्दी शेयर करूंगी, पूरा का पूरा सिलेबस ही शेयर करूंगी आपके साथ में। चैनल अगर अब तक आपने जो है सब्सक्राइब नहीं किया है तो बेटे अब कर लीजिए। आपकी परीक्षाओं के जो कि अब मई जून में होंगी उनके लिए बहुत सारी शुभकामनाएं। Have a great day ahead बेटा। जो भी सिलेबस आपका है बेटा उसके साथ के साथ करते जाइए, लास्ट के लिए ढेर मत लगाइए। Have a great day ahead बेटे। जय हिंद, जय भारत।